दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना Rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 March 2024 दिन मंगलवार के आपकी राशि के दैनिक Rashifal के बारे में कि आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है, किन किन चीजों से आज आपको सावधान रहना होगा, किन किन चीजों से आज आपको फायदा होगा, आपकी आज LOVE लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और साथ ही साथ आज आपका भाग्यशाली अंक क्या रहेगा, भाग्यशाली रंग क्या रहेगा, आज आपके लिए कौन कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे और साथ ही साथ आज आपके भाग्य का आपको कितना प्रतिशत साथ मिलेगा और साथ ही साथ आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, इन सभी की महत्वपूर्ण और सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशि वालों के लिए आज का दिन। दोस्तों आज भविष्य संबंधी योजनाओं पर विचार विमर्श करने व उन्हें साकार करने के लिए उत्तम दिन है। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद व सहयोग आपके लिए आज वरदान साबित होगा। नन्हे मेहमान के आगमन संबंधी शुभ सूचना मिलने से घर परिवार में आज उत्सव भरा माहौल रहेगा। साथ ही साथ बता दें, आपकी सकारात्मक सोच आपके लिए आज नई उपलब्धियों का निर्माण कर रही है। आज आप स्वयं के विकास के लिए मनन करेंगे। आप में कुछ और बेहतर सीखने व करने की दृढ़ इच्छा शक्ति आज जागृत होगी। साथ ही साथ आपको बता दें, अनावश्यक कार्यों में खर्चों की आज अधिकता रहेगी, जिससे थोड़ा बजट भी बिगड़ सकता है और इसका असर आपके सुकून और नींद पर भी पड़ेगा। छोटी-छोटी बातों पर भी निराशा और अवसाद जैसी स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। साथ ही साथ आर्थिक मामलों में भी कमी आने से कुछ तनाव आज आपको रह सकता है। किसी नजदीकी व्यक्ति द्वारा व्यर्थ ही आपकी आलोचना होने के कारण मन आहत होगा, इसलिए किसी पर अधिक भरोसा ना करके स्वयं पर ही विश्वास रखें। साथ ही साथ आपको बता दें, आज आप भावनात्मक रूप से सशक्त महसूस करेंगे तथा सभी प्रकार की परेशानियों का हल अपनी बुद्धिमत्ता व विवेक से ढूंढ ही लेंगे। परिजनों तथा मित्रों के साथ भी किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर लाभदायक विचार विमर्श आज होगा। कुछ सकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ समय व्यतीत करने से आपका सामाजिक दायरा और बढ़ेगा।
साथ ही साथ अविवाहित लोग वैवाहिक चर्चाओं को लेकर उत्साहित रहेंगे। बच्चों व परिवार के साथ शॉपिंग में भी आज समय व्यतीत आप अवश्य करें। लेकिन आपको यह भी बता दें, आर्थिक स्थिति को ठीक करने के लिए अपने खर्चों पर भी आपको नियंत्रण रखना आवश्यक है। तेज वाहन से निर्धारित दूरी बनाकर रखें। कुछ लोग आपकी उपलब्धियों से जलन करते हुए आपकी मानहानि करने की कोशिश भी करेंगे, परंतु आप निश्चित रहें, वह आपका अहित नहीं कर पाएंगे। साथ ही साथ बता दें, मन की शांति के लिए किसी एकांत स्थान में कुछ समय व्यतीत करना आज आपको सुकून देगा। आज किसी भी प्रकार का रुपए पैसे संबंधी लेन देन बिल्कुल ना करें। साथ ही साथ आपको बता दें, कभी-कभी आपकी छोटी-छोटी बातों पर खींचना घर के वातावरण को खराब कर देता है। अपनी महत्वपूर्ण वस्तुओं और दस्तावेजों को अधिक संभाल कर रखें, क्योंकि इनके खोने या फिर चोरी होने का भी आज आशंका है। सावधान रहें, सतर्क रहें। और आपको साथ ही साथ यह भी बता दें, आज धार्मिक व आध्यात्मिक गतिविधियों में समय व्यतीत होगा। कुछ विशिष्ट लोगों के साथ संपर्क स्थापित होने के कारण आपकी विचार शैली में भी आश्चर्यजनक आज परिवर्तन आएगा। साथ ही साथ लंबे समय से चली आ रही किसी चिंता से भी आज आपको निजात मिल सकती है। और महिलाएं आज अपने कार्यों के प्रति अधिक सजग रहेंगी और सभी कार्यों में भी वे आज सफलता प्राप्त करेंगी। दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपकी LOVE लाइफ कैसी रहेगी, तो दोस्तों आपको बता दें, वैवाहिक जीवन आज बहुत ही सुखद रहेगा। अविवाहित व्यक्तियों के लिए आज अच्छा रिश्ता आने की पूरी उम्मीद है। घर का वातावरण आज शांतिपूर्ण रहेगा तथा मांगलिक कार्यों की रूपरेखा भी बनेगी। संतान के करियर संबंधी कोई शुभ समाचार मिलने से घर में खुशनुमा माहौल और सुकून भरा वातावरण रहेगा और धार्मिक आयोजन का भी आज कार्यक्रम भी बन सकता है। साथ ही साथ आपको बता दें, घर की गतिविधियों में आज जीवन साथी का सहयोग करना आपको आपसी संबंधों को और अधिक मजबूत करेगा तथा घर का वातावरण सुखद बनेगा। पारिवारिक जीवन ठीक रहेगा, परंतु किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति के प्रति आकर्षण आपको अपने लक्ष्य से भटका सकता है, इस बात का आप ध्यान रखें। और दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपका व्यवसाय और करियर कैसा रहेगा, तो दोस्तों आपको बता दें, आज आपको नौकरी और कारोबार में मनवांछित परिणाम हासिल होंगे तथा बुद्धिमत्तापूर्ण लिए गए निर्णय आज आपको नए अनुबंध भी प्रदान करेंगे। राजकीय कार्यों में कुछ बाधाएं उत्पन्न हो सकती हैं, इसके लिए उच्च अधिकारियों के साथ विचार विमर्श अवश्य कर लें। जल्दबाजी की चाह में कुछ गलत रास्तों का चुनाव आप ना करें। आपके काम तो बनेंगे, परंतु मेहनत की अधिकता रहेगी। आज अधिकतर महत्वपूर्ण काम दोपहर से पहले ही निपटा लें तो आपके लिए उचित होगा। और आपको बता दें, रिस्की प्रवृत्ति के कामों में समय और पैसा व्यर्थ ना करें, क्योंकि नुकसान होने की आशंका बन रही है। नौकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्यों के प्रति लापरवाही बिल्कुल ना बरतें। कार्य क्षेत्र में समान विचारधारा के लोगों से मेलजोल आपके लिए लाभदायक रहेगा तथा साझेदारी संबंधी विषयों पर भी बातचीत होगी। और आपको यह भी बता दें, आज किसी प्रोजेक्ट पर अधिक पैसा आप ना लगाएं, बजट का अवश्य ध्यान रखें। नौकरी में बॉस व सहकर्मियों से आपके संबंध अच्छे रहेंगे, जिससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और अधिक मेहनत से आप अपने कार्यों के प्रति ध्यान दे पाएंगे। आज लाभ के नए नए स्रोत आपको प्राप्त होने वाले हैं। लाभ के स्रोतों में भी वृद्धि होगी, जिससे आज आपको लाभ ही लाभ होगा। कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्यों में भी आपको आज सफलता मिलेगी। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। दोस्तों, आपको बता दें, आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु व्यायाम और योगा को अपने जीवन का हिस्सा आप अवश्य बनाएं। कभी-कभी अवसाद या डिप्रेशन जैसी स्थिति महसूस होगी। बेहतर होगा कि अपनी समस्याओं को किसी विश्वसनीय व्यक्ति से शेयर आप अवश्य करें। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक क्या रहने वाला है, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपके लिए भाग्यशाली अंक रहने वाला है छह और भाग्यशाली रंग रहने वाला है केसरिया। दोस्तों, साथ ही साथ बात करें आज आपके लिए कौन-कौन से उपाय लाभकारी साबित होंगे, किन-किन उपायों को करने से आपको लाभ मिलेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए बड़ या पीपल के पेड़ को दूध से सींचें और वहां की मिट्टी का टीका शरीर पर कहीं भी लगाएं, आपको लाभ मिलेगा। और साथ ही साथ आपको बता दें, रात को किसी पात्र में जौ भिगोकर रखें और वह अगली सुबह किसी जानवर या फिर पक्षियों को खिलाएं। ऐसा करने से उन्नति में लाभ मिलता है, जीवन में तरक्की के योग बनते हैं, नौकरी व्यापार में लाभ मिलेगा, घर में पारिवारिक जीवन में खुशियों की आपको प्राप्ति होगी, मतलब आपकी समस्त कार्य बनेंगे, समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। जब दोस्तों इन उपायों में से कोई भी उपाय करें आपको लाभ अवश्य मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ बात करें आज आपको आपके भाग्य का कितना प्रतिशत साथ मिलेगा, तो दोस्तों आपको बता दें आज आपका भाग्य मीटर बता रहा है कि आज आपको आपके भाग्य का पूरे 96% साथ मिलेगा। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।